हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? I hope यार आप सब अच्छे होंगे। तो गाइस आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं lokicraft Survival. तो यार वीडियो को एंड तक जरूर देखना और हाँ गाइस यार चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, नहीं तो देख रहे हो ना ये क्या है, वैसे नकली है।
क्या गुंडा बनेगा रे तू?
बट फिर भी गाइस यार अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो यार चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना एंड साथ में वो जो बेल आइकन है उसको भी ऑन कर देना। यार हम फिफ्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स के काफ़ी ज़्यादा क्लोज हैं। तो एनीवेज गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप सभी को याद होगा कि पिछले वाले एपिसोड में हमने विलेज को एक्सप्लोर करा था, वैसे देखा जाए तो लूटा था। और हाँ गाइस यार उसको लूटने पर हमें काफ़ी सारी चीज़ें मिली थी, जैसा कि गाइस आप देख सकते हो हमें ये सारी की सारी चीज़ें मिली थी विलेज को लूटने पर। और गाइस यार मैंने आप सभी से पूछा भी था कि हमें नेक्स्ट एपिसोड में क्या करना चाहिए, तो आप सभी के काफ़ी सारे कमेंट्स आए कि दूसरों के घर में रहना बंद करो और अपना खुद का घर बनाओ। तो फाइनली गाइस यार आज हम अपना खुद का घर बनाने वाले हैं, मतलब ना ही विलेज से ज़्यादा दूर होगा हमारा घर और ना ही ज़्यादा पास होगा। तो सबसे पहले थोड़ा बहुत खाना भी कलेक्ट कर ही लेते हैं हाथ के हाथ। और गाइस यार जैसा कि आप देख सकते हो ये वाली जो चेस्ट है ना इसके अंदर वो सारा का सारा सामान है जिसके थ्रू हम अपना घर बनाने वाले हैं। एंड इसके अंदर सैंड भी है। अब मैंने सैंड इसलिए ली क्योंकि यार हम अपने घर में गिलास का यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले गाइस जैसा कि आप सभी देख सकते हो जो भी आलतू फालतू का सामान है ना वो मैं यहाँ पर रख देता हूँ, जैसे कि एक कच्चा मीट काम का नहीं है हमारे। और जो ये सारा का सारा सामान है सबसे पहले गाइस सारा ले लेता हूँ मैं। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप सभी देख सकते हो मैंने सारा का सारा सामान ले लिया। अब एक काम करते हैं फर्नेस के अंदर ना सैंड डाल देते हैं और इसको हम थोड़ा बेक होने के लिए दे देते हैं। और यहाँ से हम जितने भी आयरन है ना ये निकाल लेते हैं। तो मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा कम है, एक काम करते हैं ग्यारह बारह डाल देते हैं। ओके तो सिक्सटीन काफ़ी है। तो सबसे पहले गाइस जो हमारी इन्वेंट्री है ना हम इसको पूरा खाली कर लेते हैं। तो ओके गाइस हमने इन्वेंट्री पूरी खाली कर लिया है। अब एक काम करते हैं जो हमारा घर है वो हम इस साइड बनाने वाले हैं, तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सही रहेगा। और हाँ मैंने सोच भी रखा है कि वो घर किस तरीके से होगा। तो सबसे पहले गाइस एक काम करते हैं जो हमारे पिलर्स है ना वो हम क्राफ्ट करने वाले हैं, मतलब लगाने वाले हैं। तो मेरे हिसाब से इतनी हाइट इसकी काफ़ी ज़्यादा सही रहेगी। और यार मैं हर बार पता नहीं क्यों गिर जाता हूँ, बट कुछ नहीं होता। तो एक काम करते हैं गाइस यहाँ के बाद ना यहाँ पर आप हमारा गेट आएगा, तो यार हमें क्राफ्टिंग टेबल भी लेके आनी होगी। तो सबसे पहले वापस चलते हैं क्राफ्टिंग टेबल लेके आते हैं। सबसे पहले क्राफ्टिंग टेबल यहाँ रखते हैं एंड सबसे पहले अब हम बनाने वाले हैं गेट। तो तीन गेट मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा रहेंगे और एक गेट को हम यहाँ लगा देते हैं और एक गेट को यहाँ पर। तो गाइस यार इस तरीके से जो हमारी एंट्रेंस है ना वो रहेगी। अब गाइस यार एक ब्लॉक छोड़कर जो ये वुड है ना हमारी यहाँ पर आएगी। तो सबसे पहले इसको भी लगा देते हैं। ओके मेरे हिसाब से इतना काफ़ी रहेगा। यार हमें वापस गिरना होगा, तो सबसे पहले वापस गिरते हैं। अब गाइस यार यहाँ पर ये जो आप पार्ट देख रहे हो ना यहाँ पर पूरा का पूरा मतलब प्लैंक्स आएगी। तो सबसे पहले इसको भी बना देते हैं। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप सभी देख सकते हो मतलब कुछ इस तरीके की हमारी एंट्रेंस रहेगी और ऊपर से भी हमें इसको पूरा कंप्लीट करना होगा। और मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है कि यार ये बहुत ही ज़्यादा ऊँचा हो गया, बट कुछ नहीं होता, हम इसको छोटा कर देंगे अगर हमें ज़्यादा ऊंचा लगेगा। तो गाइस अब इसके बाद यहाँ पर ना आपका गिलास वाला एरिया आएगा जहाँ पर मतलब खिड़की विड़की होगी। तो सबसे पहले इसको भी हम पूरा कंप्लीट कर देते हैं। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप सभी देख सकते हो फाइनली हमारा ये जो आगे का फ्रंट वॉल है ना कंप्लीट हो चुकी है और इस तरीके की एंट्रेंस होगी। और यहाँ पर ये जो आप एरिया देख रहे हो ना इसके अंदर सारे के सारे गिलास आ जाएंगे, जिससे कि हम अंदर से भी ना पूरा व्यू ले सके। तो सबसे पहले गाइस अब हम एक काम करने वाले हैं, यहाँ से ना पूरा का पूरा वापस से पूरी वॉल खड़ी करने वाले हैं। तो फाइनली गाइस यार जैसा कि आप सभी देख सकते हो जो हमारा घर का स्ट्रक्चर है वो पूरा का पूरा तैयार हो चुका है। एंड यहाँ से भी मैंने एक छोटी सी एंट्रेंस बना दी है। तो सबसे पहले अपन चलते हैं अपनी फर्नेस के वहाँ एंड जितने भी मतलब गिलास हुए है ना वो लेकर आते हैं यहाँ पर लगाते हैं अपने घर में। तो जैसा कि आप देख सकते हो ये रही हमारी फर्नेस। तो सबसे पहले इसको ओपन करते हो। ओके तो सिक्सटीन गिलास है, काफ़ी सही है। तो सबसे पहले गाइस यार वापस चलते हैं। जैसे कि गाइस आप देख सकते हो मतलब दूर से काफ़ी ज़्यादा सही लुक आ रही है। अब देखना ये है कि ये लगता कैसे है पूरा कंप्लीट होने के बाद। तो हमने यहाँ पर लगा दिया, एक यहाँ लगाना है एंड मतलब ये पूरा कवर कर देना है। तो फाइनली गाइस यार मतलब सही लग रहा है, इतना भी ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा, बट हाँ अभी के लिए काफ़ी ज़्यादा सही है। और यार वो जो आप हॉर्स देख रहे हो ना, मैं उसको भाई लेकर आऊँगा, उसको अपना पेट बनाएंगे। तो सबसे पहले गाइस ये जो मैंने जगह छोड़ी है ना, ये मैंने इसी चीज़ के लिए छोड़ी है कि मैं यहाँ पर भी एक गिलास लगा सकूँ। बट मेरे को ये वाले गिलास यार ज़्यादा अच्छे नहीं लग रहे, मेरे को जो प्लेन गिलास होते हैं ना वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और हाँ गाइस यार मेरे को सबसे पहले ना एक शेड भी बनानी होगी, जिससे कि आप ये जो एरिया देख रहे हो ना थोड़ा बहुत ना मैं मतलब पत्तियों वत्तियों से कवर कर दूँ, उससे बहुत अच्छी लुक आती है। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, वापस चलते हैं एंड जल्दी से गाइस यार शेड बनाते हैं। तो जो हमारे जितने भी आयरन है मे बी हमारे इस साइड है, तो सबसे पहले यहाँ से आयरन लेते हैं। ओके तो गाइस यार हमारे पास काफ़ी सारे आयरन हो चुके हैं। वैसे यार मेरे को ना एक काम करना पड़ेगा, क्राफ्टिंग टेबल बना ही लेनी चाहिए। तो ओके गाइस यार मैंने क्राफ्टिंग टेबल बना ली। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, इसको यहाँ पर रखते हैं एंड जल्दी से अपन शीर बनाते हैं। तो जो हमारी शीर की रेसिपी होती है वो ये रही। तो फाइनली गाइस यार हमारे पास आ चुकी है। अब मेरे को ना थोड़ी बहुत पत्तियाँ ढूंढ के लानी होगी। वैसे यार यहाँ पर पेड़ों की कमी नहीं है। तो सबसे पहले गाइस यहाँ चलते हैं एंड यहाँ से जितनी भी हो पाए ना वो ले लेते हैं, बट हमें इतनी भी ज़्यादा नहीं चाहिए, बट हाँ मतलब एकदम सही ले लेंगे। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप सभी देख सकते हो हमारे पास काफ़ी सारी आ चुकी है, मतलब 62 के अराउंड हो चुकी है। मेरे हिसाब से इतना काफ़ी रहेगा। तो सबसे पहले वापस चलते हैं। मतलब ये जो है ना ये थोड़ी मतलब डेकोरेशन पर्पस के लिए यार थोड़ी अच्छी लुक आने वाली है हमारे घर की। तो इसकी रूफ भी बनानी है एंड देखते हैं इसकी जो रूफ है कैसे होने वाली है। बट उससे पहले मैं खाना वाना खा लेता हूँ। एंड गाइस यार मतलब अभी थोड़ा सही लग रहा है ये, तो एक बार खाना खा लेते हैं। ओके तो फाइनली गाइस यार ये जो आप लीफ देख रहे हो ना, मैं ना इसको मतलब कुछ इस तरीके से लगाने वाला हूँ जो कि सही लग रही है। और ये जो आप देख रहे हो ना यहाँ पर ना मैंने जानबूझ के गैप छोड़ा है, क्योंकि इसको ना मैं फुल मतलब भरने वाला हूँ इससे, जिससे कि थोड़ी बहुत अच्छी लुक आ जाए। तो सबसे पहले गाइस चारों तरफ से ना पूरा कंप्लीट कर देते हैं जहाँ से हमने भी इसको छोड़ा है। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप सभी देख सकते हो चारों तरफ से मैंने इसको पूरा कंप्लीट कर दिया एंड यहाँ से बस लास्ट तरफ रह रही है। और फाइनली गाइस यार जो हमारा घर है मतलब बाहर से इसका डेकोरेशन कंप्लीट हो चुका है और काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। एक काम करते गाइस यहाँ पर ना मैं फेंस लगाने वाला हूँ जिससे कि मतलब थोड़ी प्रोटेक्शन भी हो सके, बट प्रोटेक्शन का भी कुछ काम नहीं है, बट फिर भी गाइस सबसे पहले फेंस क्रिएट कर लेते हैं। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप सभी देख सकते हो यार मैंने काफ़ी सारी फेंस क्रिएट कर ली और यार यहाँ पर रात भी हो रही है, तो कुछ नहीं होता। सबसे पहले एक काम करते हैं, यहाँ से ना मैं इसको कुछ इस तरीके से बाउंड्री देने वाला हूँ। फूल से यार ऊपर लग गई है, बट कुछ नहीं होता, इसको हम यहाँ से तोड़ देते हैं। तो ओके यार मैंने इसको तोड़ दिया। सबसे पहले एक काम करते हैं यहाँ लगाते हैं एंड इसी तरीके से मैं यहाँ पर भी लगाने वाला हूँ, बट यार रात हो रही है, एक काम करते हैं जल्दी से सोकर आते हैं, बट उससे पहले ये पूरा कंप्लीट कर ही देते हैं। ओके तो मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। तो सबसे पहले गाइस यार सोने चलते हैं और मैं ये सारा का सारा जो भी सामान है ना वो मैं सारा घर के अंदर शिफ्ट करवाने वाला हूँ।
तो फाइनली गाइस यार डे हो चुका है एंड जैसा कि आप देख सकते हो मतलब थोड़ी बहुत जो लुक है ना इसकी अच्छी लग गई। एंड यार यहाँ पर ना मैं ये सोच रहा हूँ कि इस जगह पर हम मतलब थोड़ी बहुत फार्मिंग भी कर सकते हैं, बट उससे पहले यार ये वाला जो आप एरिया देख रहे हो ना, मैं इसको एकदम मतलब थोड़ा सही सा करने वाला हूँ। तो उसके लिए मेरे को शोवेल चाहिए। एंड गाइस यार अब ना यहाँ से मतलब मैं कुछ इस तरीके से इसको ये करने वाला हूँ, मुझे नहीं पता इसको मतलब घास वास काटना क्या बोलते हैं, बट हाँ यार इससे काफ़ी ज़्यादा सही लुक आ रही है। और सबसे पहले इस पौधे को हटाता हूँ। ओके तो फाइनली गाइस यार जैसा कि आप सभी देख सकते हो इससे मतलब थोड़ी जो लुक है ना वो और भी ज़्यादा अच्छी हो चुकी है। मतलब फ्रंट से तो यार काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। अब बारी है इसकी छत को कवर करने की, तो मैं सोच रहा हूँ कि यार उसको हम स्लैब से करेंगे, बट उससे पहले गाइस सारा का सारा जो बाहर सामान है ना वो हम अपने घर के अंदर शिफ्ट करने वाले हैं। तो ओके गाइस यार मैं बेड और फर्नेस तो रखकर आ गया। और गाइस अगर आपको याद होगा तो जैसा कि आप देख सकते हो हमें वहाँ से ना विलेज से स्टोन स्लैब भी मिले थे और मैंने कुछ ऑफलाइन मतलब वहाँ से मतलब चोरी करके ले आया था। तो जैसे कि गाइस आप देख सकते हो मतलब मेरे पास ही काफ़ी सारे हैं और इससे जो लुक है ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है। और ये बाहर खड़ी होकर क्यों देख रही है, जा तू अंदर चले जा, तेरे को अंदर जाना है तो, बट क्यों जाना है तेरे को अंदर, भग जाए यहाँ से। चलो मैंने इसको मार ही दिया, बट कुछ नहीं होता गाइस। सबसे पहले मैं क्या करने वाला हूँ, ये जो आप नीचे का एरिया देख रहे हो ना, मैं इसे पूरा का पूरा स्लैब से कन्वर्ट करने वाला हूँ। मतलब स्लैब ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, इसको मतलब ट्राई के लिए लगा कर देख लेते हैं। तो ओके फाइनली गाइस यार मतलब यार ये ऊपर नहीं लगती क्या? अगर ऊपर लग जाए तो काफ़ी ज़्यादा सही है, मतलब हमारे स्लैब्स भी बच जाएंगी। तो सबसे पहले वापस से ट्राई करते हैं। ओके तो फाइनली गाइस यार ये लग सकती है। तो गाइस अब ये जो पूरा एरिया देख रहे हो ना यार, मैं ये पूरा का पूरा स्लैब से मतलब कन्वर्ट करने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं। यार ये जो स्लैब थी ना मेरे पास खत्म हो गई, तो इसलिए मैंने ये जो वुड वाली स्लैब दिख रही है ना ये लगा दी। और यहाँ पर मेरे को इस तरीके का ये सिस्टम बहुत अच्छा लग रहा है। और यार यहाँ पर ना रात भी हो चुकी है, तो सबसे पहले काम करते हैं सो जाते हैं। एंड ओके तो अभी रात नहीं हुई, शाम हो रही है, बट कुछ नहीं होता गाइस यार। अब आ रही है यार ये जो आप ये वाला पोर्शन देख रहे हो ना, मतलब पूरी छत को कवर करने की। तो सबसे पहले गाइस हम ये भी करते हैं और इसको मैं कवर करने वाला हूँ इस प्लैंक से। तो मेरे हिसाब से यार ये जो हाइट है ना इसकी बहुत ही ज़्यादा ऊंची है, तो मैं एक काम करता हूँ इसको इतना रखने वाला हूँ। नहीं यार फिर ये बहुत ज़्यादा छोटा हो जाएगा, एक काम करते हैं ऊपर रखते हैं। फाइनली गाइस यार जो हमारी अंदर की रूफ है वो कंप्लीट हो चुकी है, बट यार मेरे साथ एक बहुत ही दुर्घटना वाली घटना हो गई। जैसा कि गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर यार क्रीपर आके फट गया, बट कुछ नहीं होता, ये सारा का सारा सामान इकट्ठा करते हैं। एंड ये तो अच्छा है कि भाई मैं मरा नहीं, मेरे को लग रहा है क्रीपर थोड़ा कमज़ोर निकल गया, बट कुछ नहीं होता गाइस। सबसे पहले इसको हम सही करते हैं। और आप ये वाला जो एरिया देख रहे हो ना, मैं यहाँ पर मतलब स्टेयर्स लगाने की सोच रहा हूँ जिससे कि थोड़ी बहुत जो लुक है वो अच्छी हो जाए। तो सबसे पहले गाइस यार पूरा का पूरा वर्क कंप्लीट करते हैं। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप सभी देख सकते हो जो हमारा घर है वो कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपको दिखाता हूँ बाहर चलकर। तो ये रहा हमारा रास्ता। एंड जैसे कि गाइस आप देख सकते हो जो हमारा घर है यार वो कुछ इस तरीके का लग रहा है। मुझे पता है बहुत ज़्यादा छोटा है, बट हाँ अभी के लिए काफ़ी ज़्यादा सही है। और हाँ गाइस यार आप मेरे को एक सजेशन जरूर बताना कि यहाँ पर मेरे को क्या बनाना चाहिए। मैं सोच रहा हूँ यहाँ पर भाई स्विमिंग पूल बना देते हैं इसको तोड़ वोड़ कर। मतलब क्रीपर ने सही आइडिया दे दिया मेरे को यार ये वाला। वो तो डर्ट खत्म हो गई थी, नहीं मतलब लगा नहीं पाया मैं, बट कुछ नहीं होता गाइस यार। जैसा कि आप सभी देख सकते हो ये है हमारा घर, फाइनली पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब मुझे कहीं पर बाहर नहीं सोना पड़ेगा। बस गाइस यार आज की इस वाली वीडियो में इतना ही। I hope यार आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो यार इस वीडियो को जरूर से एक लाइक कर देना, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो यार चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। तो बस गाइस यार मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।